Hello friends, welcome again to Let's Crack UPSC CSE। खाने में अगर नमक नहीं हो तो स्वाद का पता नहीं चलता है, और नमक को अगर हम देखें तो स्वाद के अलावा हमारी बॉडी की फंक्शनिंग के लिए भी बहुत ज़रूरी है। Sodium एक ऐसा इम्पॉर्टेंट मिनरल आप मान सकते हैं हमारी बॉडी के लिए, चाहे नर्व फंक्शन की बात हो, मसल मूवमेंट की बात हो, या फिर हमारे बॉडी के वाटर बैलेंस को बनाए रखने की बात हो, Sodium का काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है फॉर श्योर। स्वाद के लिए भी नमक खाने में ज़रूरी है, लेकिन यही नमक जो हम यूज़ कर रहे हैं उसका उपयोग काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। Salt जो है या फिर Sodium का जो यूज़ है एक्सेस में हो रहा है और इसकी वजह से हमारी लाइफ पे बहुत ही नेगेटिव उसका इम्पैक्ट आ रहा है। इसी को लेकर WHO की एक रिपोर्ट है और इस रिपोर्ट के अंदर WHO ने कुछ चीज़ों को हाईलाइट भी किया है और नमक के एक्सेस यूज़ की वजह से जो हमारी हेल्थ पे नेगेटिव इम्पैक्ट है उसी को ध्यान में रखते हुए WHO ने ये टारगेट रखा था कि 2025 तक Global लेवल पे हम नमक के यूज़ को 30% तक कम करेंगे। अब आरबीआई की यही जो रिपोर्ट है, WHO global report on sodium intake reduction, ये कह रही है कि हम अपने टारगेट से off-track हैं, इस टारगेट को हम अचीव नहीं कर सकते हैं। टारगेट को अचीव करना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि WHO ही यहाँ पे मेंशन करता है कि एक्सेस salt intake की वजह से लगभग 70 लाख लोगों की यहाँ पे जान जा सकती है। Around 7 million people could die before 2030, okay, because of excess salt consumption. तो इस वजह से WHO की तरफ से यहाँ पे चेतावनी भी है कि आपका जो यूज़ है, salt का यूज़ है, Sodium का यूज़ है, उसको आप थोड़ा आ, कम करिए क्योंकि एक्सेस में है। एक्सेस में ही नहीं, अगर हम यूज़ की बात करें तो WHO की जो रिकमेंडेशन है उससे जस्ट डबल, डबल से भी ज़्यादा, दुगने से भी ज़्यादा salt का कंजम्पशन हम कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल अगर हम रिकमेंडेशन की बात करें तो Global लेवल पे जो WHO की रिकमेंडेशन है कि कितना आपको salt लेना चाहिए पर डे, ये है 5 ग्राम salt आपका होना चाहिए पर डे, जबकि Global लेवल पे ये लगभग 11 से 12% तक जा रहा है, जस्ट डबल हो गया। इंडिया की अगर हम बात करें तो इंडिया में Sodium जो कंजम्पशन है more than double the physiological need. हमारी जो फिजियोलॉजिकल नीड है, जैसा अभी हमने डिस्कस किया, इन सारी आवश्यकताओं के लिए बॉडी को Sodium की ज़रूरत है, उस फिजियोलॉजिकल नीड से डबल यहाँ पे हमारा जो है इसका यूज़ है। यूज़ के कारण क्या है उस पर चर्चा करेंगे और सबसे बड़ा कि इसके हेल्थ पे किस तरह के प्रभाव हैं उनको समझने का प्रयास करेंगे। किस तरह के प्रयास भारत सरकार के द्वारा किए जा रहे हैं नमक के इसको यूज़ को रोकने के लिए, Global लेवल पे किस तरह के प्रयास हैं, इन सारे इश्यूज़ को डिटेल में डिस्कस करते हैं। और ये एक ऐसा टॉपिक है एग्जाम के अलावा हमारी डेली लाइफ हर किसी व्यक्ति के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है इस इशू को जानना। चलिए आगे बढ़ेंगे। मेरा नाम है Rahul Bhardwaj, this is the brief introduction about me. ये टेलीग्राम चैनल है जिस पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं और यहाँ पे इस सेशन का पीडीएफ और यूपीएससी एग्जाम रिलेटेड और इंपॉर्टेंट करंट अफेयर इश्यूज यहाँ पे आपको मिलते हैं। फ्री स्पेशल क्लासेस के लिए इस नीचे गए दिए गए लिंक पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। आज शाम को 5 बजे आपकी एक क्लास है, उसका लिंक भी टेलीग्राम पे आपको मिल जाएगा। This is the name of Telegram channel.
रिस्क की अगर हम बात करें, हाई Sodium जो इंटेक हमारा हो रहा है, जब हमारा Sodium intake ज़्यादा है, जो फिजियोलॉजिकल नीड है उससे काफ़ी ज़्यादा हम Sodium intake ले रहे हैं, तो आप देखोगे blood pressure बढ़ना स्टार्ट होता है। high blood pressure की समस्या होती है। high blood pressure की जो समस्या है उसकी वजह से heart attack आना, stroke आना, इस तरह के रिस्क बढ़ जाते हैं। हार्ट फेलियर, इन सब चीज़ों के रिस्क बढ़ जाते हैं, क्योंकि ज़्यादा एक्सेस के अंदर इंटेक जो हम कर रहे हैं salt का, उसकी वजह से हमारा blood pressure ज़्यादा होता है। और ये एक्सपर्ट्स ने भी देखा कि जब salt intake कम किया गया, blood pressure को रेगुलेट करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। और अगर हम देखें किडनी डिजीज़, किडनी स्टोन और ये सारी चीज़ें देखी जाती हैं। ऑस्टियोपोरोसिस, बोन डेंसिटी का कम होना, बोन्स पे निगेटिव इम्पैक्ट ये देखा जाता है। स्टमक कैंसर भी देखा गया है, क्योंकि देखिए salt intake अगर आपका ज़्यादा है तो स्टमक की हमारी जो लाइनिंग है, है ना, उसको डैमेज करता है, अल्सर वगैरह कॉज कर रहा है, और इसकी वजह से आप देखोगे कि कैंसर के लिए भी जो है वल्नरेबल बनाता है। एक्सपर्ट्स तो यही कहते हैं। वाटर रिटेंशन भी कॉज कर रहा है। जब आप देखोगे बॉडी के अंदर हमारा salt ज़्यादा है तो हमारी किडनी वाटर बैलेंस जो रिस्पॉन्सिबल है वो इसी तरह से बॉडी के अंदर थोड़ा वाटर को ज़्यादा रिटेन करके रखती है, क्योंकि बॉडी के अंदर salt intake ज़्यादा है। बॉडी जब वाटर का रिटेंशन कर रही है तो हम देखेंगे कई बार हमारे हाथों में, पैरों में सूजन है, इन्फ्लामेशन है, कई बार हम वेट गेन कर लेते हैं, कई बार हमारी ब्लोटिंग होती है, है ना, कई बार हमें पेट फूला सा लगता है, अननेसेसरी लगता है कि हाँ यार एकदम से वेट गेन हो कैसे हो गया। तो ये सारे वाटर रिटेंशन, वाटर रिटेंशन एक तरह से अर्ली साइन भी है। कैसे पता चलेगा कि आप ज़्यादा salt intake कर रहे हैं? एक बहुत अच्छा तरीका पता लगाने का तो यही है कि आपका फूड हैबिट्स क्या हैं, इसको देख लो। क्योंकि अगेन अगर हम देखें Global लेवल पे यही बात होती है कि सेवेंटी परसेंट तक जो आपका आ रहा है, अप टू सेवेंटी परसेंट तक ये प्रोसेस्ड फूड से आता है। High income countries, developed nation की बात करें तो जो एक्सेस salt आ रहा है वो कहाँ से आ रहा है? वो प्रोसेस्ड फूड से आ रहा है। वो घर के बाहर जो खाना खा रहे हैं, प्रोसेस फूड में है चिप्स हैं, ठीक है, पिज्ज़ा है, बर्गर है और ये सारी चीज़ें, सैंडविच और ये हैं, तो इनके अंदर salt कंटेंट कंपैरेटिवली काफ़ी ज़्यादा है। प्रोसेस फूड जो हम खा रहे हैं उसके माध्यम से हमारे बॉडी में एक्सेस salt आ रहा है। तो हम अगर ये देखें कि हम प्रोसेस फूड, घर के बाहर का खाना या फास्ट फूड, प्रोसेस फूड ज़्यादा खा रहे हैं, तो ये समझ लीजिए कि हमारा salt intake ज़्यादा होगा। या बॉडी के अंदर वाटर रिटेंशन दिखाई दे रहा है, हाथ पैरों में सूजन है, अननेसेसरी का फटीग अगर आपको दिखता है, although there could be another reasons, लेकिन ये एक साइन हम ले सकते हैं, अर्ली साइन, और यही अर्ली साइंस आगे जाके बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्सिटीज़ क्रिएट कर सकते हैं in the form of heart related issues, ठीक है, चाहे किडनी के हों या फिर नर्व, इसकी हम बात करें, स्टमक कैंसर की बात करें, बोन्स की बात करें, तो इन सब पे ही निगेटिव इम्पैक्ट लेके आता है। तो this is the one thing. और निगेटिव इम्पैक्ट तो हमने देखे काफ़ी सारे हैं। 75% of the salt, specially अगर हम देखें हाई इनकम कंट्रीज़ में, तो वो आ रहा है प्रोसेस फूड से। डेवलपिंग देशों, लो इनकम कंट्रीज़ की बात करें तो वहाँ पे घरों में जिस तरीके से खाना बन रहा है उसी के अंदर salt कंटेंट ज़्यादा दिया। जनरली हम देखते हैं, हम खाना खा रहे हैं तो पेरेंट्स हमारे टोकते हैं ऊपर से आप नमक मत लीजिए, है ना, जो जितना खाने में है उतना ठीक है, ऊपर से कई बार नमक लेके देते हैं तो उसको अच्छा नहीं मानते हैं।
और आप देखेंगे चाहे हम घर पे खाना बना रहे हैं तो आप देखेंगे रोटी सब्जी हम खा रहे हैं तो चपाती में अलग से नमक डाला हुआ है, सब्जी में अलग से डाला हुआ है स्वाद के लिए। तो ये सारे कंपोनेंट्स रेस्पॉन्सिबल है एक्सेस salt के लिए। और कोरोना के बाद एक और देखा हमने काफ़ी सारे बिहेवियरल चेंजेस हुए। कोरोना के दौरान फूड डिलीवरी प्लेटफॉर्म ये काफ़ी पॉपुलर हुए, लोग घर से घर से खाना ऑर्डर कर रहे हैं। वो उस समय पे मजबूरी भी थी, रिक्वायरमेंट भी थी, लेकिन अब उसके बाद में फूड हैबिट्स जो है वो बहुत चेंज हुई है। और अगर हम यूएसए की इस नेशनल लाइब्रेरी ऑफ मेडिसिन की बात करें तो ये कहता है कि excess consumption of high sodium food during COVID nineteen, COVID nineteen के दौरान हाई sodium फूड का कंजम्पशन जो बढ़ा, स्पेशली ये फास्ट फूड और इन सब का यूज़ कंजम्पशन जो बढ़ा, उसकी वजह से रिस्क बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। किसका रिस्क बढ़ रहा है? नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ का रिस्क बढ़ रहा है। क्योंकि नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ क्या होंगी? ऐसी डिजीज़ जो एक दूसरे के कॉन्टैक्ट में आने में, संपर्क में आने में, छूने से नहीं फैल रही हैं। कम्युनिकेबल डिजीज़ जैसे टीबी है, ठीक है, या फिर एचआईवी है, वो कम्युनिकेबल डिजीजेज हैं जो किसी भी पेशेंट के जो ऑलरेडी इन्फेक्टेड है उसके कॉन्टैक्ट में आने से आप में भी फैलेगी। लेकिन किसी व्यक्ति को अगर हाई बीपी है, कैंसर है, आप उसके कॉन्टैक्ट में आए तो आपको बीपी कैंसर नहीं होगा। इस सेंस में ये नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ हैं। तो नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ में मेजर हैं आज के टाइम पे हार्ट रिलेटेड एलिमेंट्स हैं, cardiovascular disease, डायबिटीज़ हो गई, ठीक है, रेस्पिरेटरी इश्यूज़ हैं, या फिर हम बात करें तो कैंसर है। तो इसमें आप देखोगे बहुत ज़्यादा जो एक कार्डियक पर्सपेक्टिव से हम बर्डन देखते हैं उसमें salt एक मेजर कल्प्रिट के रूप में हमें दिखता है कि एक्सेस salt का जो कंजम्पशन है वो बहुत बड़ा रीज़न यहाँ पे सामने आता है। ओवरऑल देखें तो एक एपिडेमियोलॉजिकल ट्रांजिशन हमें देखने को मिल रहा है कि जो बर्डन है नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ की तरफ ज़्यादा है। अगर इंडिया की बात करें तो सिक्सटी परसेंट तक जो डेथ हैं वो नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ से आज हो रही हैं वर्तमान में, और यही थर्टी परसेंट था, केवल केवल थर्टी परसेंट था नाइनटीन नाइन्टी में। ये ministry of health and family welfare Bharat सरकार के मंत्रालय का डाटा है। उसकी रिपोर्ट ये कहती है कि उन्नीस सौ नब्बे में केवल तीस परसेंट जो है जो डेथ हैं या कंट्रीब्यूशन है नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ का वो था। आज ये बढ़ के सिक्सटी परसेंट हो गया क्योंकि हमारी लाइफ स्टाइल ऐसी हो गई है। आज शुगर का कंजम्पशन ज़्यादा है, salt का कंजम्पशन ज़्यादा है, सिडेंटरी लाइफ स्टाइल है जहाँ पे एक्टिविटी नहीं है। तो इस कॉन्टेक्स्ट में ये बहुत सारे इश्यूज़ हैं और इसीलिए आप देखेंगे कि salt कंजम्पशन को कम करने की तरफ भी प्रयास किए जा रहे हैं। अगर वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की बात करें तो वो कह रहा है कि भारत की इकोनॉमी 2012 से 30 के बीच में टू ट्रिलियन डॉलर का लॉस सफ़र करेगी because of the consequences of cardiovascular disease, जिसके अंदर एक्सेस salt एक मेजर कल्प्रिट है। कॉस्ट इफेक्टिव सॉल्यूशन की रिक्वायरमेंट है। WHO की ये रिपोर्ट ये भी कहती है कि बहुत ही कम कंट्रीज हैं जिन्होंने ये बहुत ही ईजी कॉस्ट इफेक्टिव मेथड है, salt कंजम्पशन कम कर दो, इन बीमारियों से बच जाओगे। लेकिन इसके लिए स्पेशल पॉलिसीज चाहिए जो बहुत कम देशों ने बना रखी हैं।
और अनहेल्दी डाइट है वो लीडिंग कॉज है नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ का। तो WHO ने कुछ रिकमेंडेशन यहाँ पे दिए हैं कि कैसे आप salt का जो कंजम्पशन है उसको कम कर सकते हैं। salt के कंजम्पशन को कम करने का सबसे अच्छा तरीका है एक मैक्सिमम sodium कंटेंट लिमिट आप फूड्स पे डालिए। इससे ज़्यादा जो जैसे ब्रेड बन रहा है या कोई भी जो कंपोनेंट है उसके अंदर इतना salt कंपोनेंट होगा, इससे ऊपर नहीं जाएगा। साउथ अफ्रीका ने तो काफ़ी पहले आई थिंक 2013 में ही इस तरह के रेस्ट्रिक्शंस डाल दिए थे कि जो फूड कंपनियाँ एक्सक्यूज़ मी फूड प्रोडक्ट बना रही हैं उस पर मैक्सिमम लिमिट रहेगा। तो इस तरह का Global लेवल पे सब जगह इंडिया में भी होना चाहिए। इंडिया में तो जो है वो मैंडेटरी भी नहीं है कि आप sodium को उसको लिखो, that is not mandatory so far. तो ये एक बहुत इशू है। Reformulation of foods that contain less salt. बहुत सारे ऐसे फूड प्रोडक्ट जो हैं मार्केट में काफ़ी पॉपुलर है, चाहे चिप्स है, है ना, नमकीन है, बर्गर है, पिज्ज़ा है, तो जिसमें फूड ये salt कंटेंट ज़्यादा है उसमें थोड़ा हम रिफॉर्मुलेशन करके ऐसा उनको बना सकते हैं कि उसके अंदर salt कंटेंट कम रखा जाए, क्योंकि लोगों का उनके लिए जो आ, एक हम कहते हैं ना कि लाइकलीनेस है या फिर उसके लिए जा रहे हैं, उसको एकदम से कम कर पाना बड़ा मुश्किल है। उस डाइटरी हैबिट को, बिहेवियरल चेंज को लाना एकदम से मुश्किल है, लेकिन यहाँ पे हम रिफॉर्मुलेट करके मैक्सिमम लिमिट करके उस होने वाले एक्सेस salt के कंजम्पशन से होने वाले डैमेज को रोक सकते हैं। nutrition लेबलिंग को कंपलसरी करना ताकि जो कंज्यूमर है उसको पता चले कि हाँ इसके अंदर लो salt है, ये मेरी हेल्थ के लिए अच्छा है, इस तरह से आप ले सकते हैं। Labelled promotion of packed food with low sodium choices, ये बिहेवियरल चेंज को प्रमोट करेगा। मार्केटिंग रेस्ट्रिक्शन, इस तरह के प्रोडक्ट जिनमें salt बहुत ज़्यादा है उस पर थोड़ा मार्केटिंग रेस्ट्रिक्शन हम कर सकते हैं कि आपको salt कॉन्टैक्ट कम करना पड़ेगा क्योंकि इसके हेल्थ पे निगेटिव इंपैक्ट हैं वगैरह वगैरह। सरकार के द्वारा प्रोक्योरमेंट किए जाने वाले जो फूड प्रोडक्ट्स हैं उसके अंदर लो sodium प्रोडक्ट्स को एक वो तहरीज दी जाए, एक प्रायोरिटी दी जाए। भारत सरकार की बात करें, बहुत सारे इनिशिएटिव गवर्नमेंट यहाँ पे ले रही है। हालांकि इंडिया के अंदर कोई ऐसा पॉलिसी नहीं है, नेशनल पॉलिसी तो नहीं है, लेकिन वॉलंटरी लेवल पे हम बहुत सारे इनिशिएटिव ले रहे हैं। और इसमें आगे है F S S A I, food safety standard authority of India, इसने ईट राइट कैंपेन चला रखा है क्योंकि हमने देखा नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ में लाइफ स्टाइल फूड हैबिट्स का बहुत बड़ा रोल है। ये बहुत बड़े कल्प्रिट हैं अगर आपको इस तरह की कार्डियोवास्कुलर डायबिटीज़ ये डिजीज़ हो रही हैं। तो ईट राइट कैंपेन कह रहा है कि आप अपनी डाइट को सही रखिए। ईट राइट कैंपेन के ही एक आ, उसके तौर पे आ, एक कैंपेन चला रखा है, आज से थोड़ा कम, ये ऐड आपने देखा होगा, आज से थोड़ा कम ये इनिशिएटिव चला रखा है। अवेयरनेस कैंपेन है कि आप अपना जो नमक का कंजम्पशन है, salt का कंजम्पशन है, थोड़ा कम रखें। इसके अलावा भारत सरकार या एफ एस एस ए आई तो ये भी कहता है कि नमक ही क्यों, आप शुगर का कंजम्पशन, ऑयल का कंजम्पशन भी थोड़ा कम रखो, जितना हम ले रहे हैं उससे थोड़ा कम उस कंजम्पशन को रखें। तो ये उद्देश्य है हमारा सिटीजन को अवेयर करने के लिए, ताकि उनकी फूड हैबिट्स को हेल्दी बनाया जा सके, एक अवेयरनेस क्रिएट की जा सके और ये जो नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ से होने वाला बर्डन है इसको हम रोक सकें।
ये सारे प्रयास किए जा रहे हैं, लेकिन अगर हम बात करें तो एक कॉम्प्रिहेंसिव नेशनल स्ट्रैटेजी की ज़रूरत है, जिसको WHO भी एक्नॉलेज करता है कि ये बहुत सिंपल तरीका है, कोई पैसा नहीं लग रहा है अगर आप salt कंजम्पशन को कम कर देते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम देखें ब्रिटेन ने क्या किया, उसने सिटीजन्स को अवेयर किए बिना जो भी ब्रेड प्रोडक्ट्स और ये हैं उसमें थर्टी परसेंट तक salt रिडक्शन किया है, तो ताकि लोगों को इस तरह से कुछ भी वो नहीं है, और salt रिडक्शन अगर वहाँ पे हुआ है तो उससे काफ़ी लोगों को बेनिफिट भी हुआ है। तो इस तरह से हम कुछ कर सकते हैं, एक Comprehensive स्ट्रेटजी बनाई जाए, जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं जिसमें इंडस्ट्री के प्लेयर्स हैं, ठीक है, उनको यहाँ पे इंगेज करें, गवर्नमेंट है, कम्युनिटी एट लार्ज, ये सब यहाँ पे इंगेज हो, community in the sense consumer जो हम उपभोक्ता हैं, तो हम सब मिलके यहाँ पे इन्फॉर्म डिसीजन लें, इस तरह की पॉलिसीज़ बनाएं कि हाई जो salt कंटेंट वाले प्रोडक्ट्स हैं उनको हटाया जाए, और यहाँ पे जो हेल्दी अल्टरनेटिव्स हैं उनको हम चूज़ कर सकते हैं, जैसे फ्रूट्स हैं, रॉ फ्रूट्स हैं, या फिर घर पे भी खाना बना रहे हैं तो एटलीस्ट हम ये देख सकते हैं कि हाँ चपाती जो है हमारी उसमें नमक ना हो, या हो तो बहुत कम हो, ऊपर से नमक ना लें, इस तरह के कुछ रेस्ट्रिक्शंस हम कर सकते हैं। इंडिया का जो कल्चर है वो तो बहुत ही अच्छा है, आप देखेंगे कई जो फास्ट होते हैं हमारे यहाँ पे काफ़ी फास्ट रखे जाते हैं, जिनका रिलीजियस सिग्निफिकेंस है, तो हर धर्म के अंदर ही है, इसका कोई रिलीजन स्पेसिफिक ऐसा नहीं है, तो हर धर्म के अंदर फास्टिंग का कॉन्सेप्ट है जो बहुत अच्छा है। तो जिस तरह से हमारी बॉडी को रेस्ट की ज़रूरत है, हमारे पेट को भी रेस्ट की ज़रूरत है, और हम क्या करते हैं वो कांस्टेंट बिल्कुल बस वो एक्टिव ही रहता है, तो उसको जब रेस्ट मिलेगा तो वो हीलिंग करेगा, ठीक है, तो उस कॉन्टेक्स्ट में भी ज़रूरी है। और कई कई फास्ट होते हैं जिसके अंदर क्या होता है, नमक नहीं खाना है आपको, तो वो भी salt कंजम्पशन को कम कर रहा है। So what in whatever manner, ठीक है, we can create the kind of awareness, we can create the kind of behavioural change among the people, जहाँ पे उनका salt का जो कंजम्पशन है वो लेस है, तो वो हमारा ऑब्जेक्टिव है, उसको अचीव करें। अदरवाइज़ ये एक साइलेंट आप कह सकते हैं पेंडेमिक की तरह फैल रहा है, जिसकी वजह से चाहे वो शुगर कंजम्पशन हो, salt कंजम्पशन, ये हमारे ज़्यादा हैं तो हमारी बॉडी को डैमेज कर रहा है, ठीक है। बहुत सारे लोगों की जान जा रही है, premature death हो रही है, या फिर उनको इस तरह की बीमारी हो जाती है जिससे उनको लाइफ लॉन्ग फिर दवाएँ लेनी पड़ रही है। तो ये कुछ सॉल्यूशंस हैं। salt वाला इशू, इस पर WHO की रिपोर्ट थी, पिछले काफ़ी समय से चर्चा थी, जिसको हमने कवर किया है। सेशन का जो पीडीएफ है वो आपको इस टेलीग्राम चैनल पे प्राप्त हो जाएगा। इसके अलावा अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, कंप्लीट UPSC Preparation अनअकैडमी के प्लस प्लेटफॉर्म के साथ कर सकते हैं। 26 मई तक आपको 50% तक डिस्काउंट ऑफर किया जा रहा है। इस डिस्काउंट को अवेल करने के लिए use this special code S P Rahul B. Subscription कैसे लेना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक है, इस टेलीग्राम चैनल पे भी आपको सब्सक्रिप्शन का लिंक मिलता है। आप अपना प्लान चूज़ कीजिए, एक साल दो साल, then put this particular code और फिर ऑनलाइन पेमेंट के थ्रू जा सकते हैं। नए बैचेज आपके 25 मई से शुरू हो रहे हैं। Once you get the subscription, जितने भी एजुकेटर्स अनअकैडमी पे हैं किसी से भी आप पढ़ सकते हैं। हिंदी माध्यम के लिए जो है 28 मई से बैचेज शुरू हुए हैं और 0% ई एम आई ऑप्शन भी आपको मिलता है। अगर आप ऑफलाइन जाना चाह रहे हैं तो करोल बाग में ऑफलाइन सेंटर पे 5 जून से बैच स्टार्ट हो रहा है। This is the fees structure, you can go for that as well. That's all for today. Don't forget to like, share, subscribe. Have a great day and take care.